सो हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में BCL ENTERPRISES SHARE के बारे में बात करेंगे। जो शेयर का प्राइस है यहाँ पे वन रुपये पॉइंट फोर्टी पैसे है और इस शेयर में आज हमें जो है टू पॉइंट टेन परसेंट तक के यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न्स देखने को मिले हैं। इसी के साथ आगे हम इस शेयर के प्रीवियस रिटर्न्स को देखते हैं तो वन मंथ में जो शेयर है उसने twenty two point eighty one percent तक के हमें यहाँ पे रिटर्न्स दिए हैं। साथ ही अगर हम मैक्स में ऑल टाइम की यहाँ पे बात करते हैं तो ऑल टाइम में जो शेयर है उसने हमें thirty two point zero eight percent तक के रिटर्न्स दिए हैं। इसी के साथ आगे हम इस शेयर के डिलीवरी और वॉल्यूम की बात करते हैं तो जो शेयर की वॉल्यूम है आज की वो टू लाख की है, यस्टरडे की फोर लाख की, वन वीक एवरेज की सिक्स लाख की और वन मंथ एवरेज की एट लाख की। यानी इस शेयर में जो है टू लाख से लेकर एट लाख तक शेयर ट्रेड हुए हैं और जो शेयर की डिलीवरी है यस्टरडे की वो थ्री लाख की है, वन वीक एवरेज की फोर लाख की और वन मंथ एवरेज की फाइव लाख की। आगे हम इस शेयर के रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल के बारे में भी बात करेंगे। तो यहाँ पे जो शेयर है उसमें यहाँ भारी गिरावट को देखते हुए हो सकता है जो शेयर है वो यहाँ पे अपने सपोर्ट लेवल के पास आ जाए। तो जो ये शेयर है उसमें यहाँ पे रिस्क भी देखने को लग रहा है। तो अगर आप इस शेयर को सेल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, वरना अगर आप इस शेयर को LONG TERM के पर्सपेक्टिव से अच्छे रिटर्न्स पाने के लिए होल्ड करके रखना चाहते हैं तो आप अपने ओन रिस्क में इस शेयर को होल्ड कर सकते हैं। LONG TERM में होल्ड करने से हो सकता है कि जो शेयर है वो थोड़े बहुत रिटर्न्स यहाँ पे आपको दे दे।